आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। Electoral Bond स्कैम भी सरकार का एक प्रकार का घोटाला, खुल गई BJP की पोल, एससी के फैसले के बाद बोले कपिल सिब्बल। चुनावी बॉन्ड पर रोक के बाद आतिशी बोली, पारदर्शिता तय करने की दिशा में सुप्रीम कोर्ट का फैसला बड़ा कदम। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने किया सूर्य नमस्कार, जयपुर के चौगान स्टेडियम में छात्रों की लगी पाठशाला। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। Electoral Bond स्कैम में सरकार का एक प्रकार का घोटाला, खुल गई BJP की पोल, एससी के फैसले के बाद बोले कपिल सिब्बल। जी हाँ, चुनावी बॉन्ड स्कीम सुप्रीम कोर्ट के प्रतिबंध वाले फैसले पर तमाम राजनीतिक दलों और विपक्षी नेताओं की प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही है। मामले पर राज्यसभा सांसद और वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल ने कहा कि ये सरकार एक प्रकार का स्कैम था। Electoral Bond व्यवस्था से BJP की बड़े स्तर पर डोनेशन मिल रहा था, BJP से एक्सपोज हो गई है। 15 फरवरी 2024 का सुप्रीम कोर्ट का फैसला बहुत ही ऐतिहासिक निर्णय है। चुनाव आयोग को 3 सप्ताह के अंदर जानकारी देनी है। बात करते हुए उन्होंने कहा, ये न केवल किसी राजनीतिक दल के लिए बल्कि लोकतंत्र के लिए भी आशा की एक बड़ी किरण है। ये इस देश के नागरिकों के लिए आशा की एक बड़ी किरण है। ये पूरी योजना जो मेरे दिवंगत मित्र अरुण जेटली की दिमाग की उपज थी, वास्तव में BJP को समृद्ध करने के लिए रची गई थी, क्योंकि हर कोई जानता था कि BJP सत्ता में थी और चुनावी बॉन्ड योजना के माध्यम से कोई भी दान BJP के पास आएगा। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस चुनाव बी बॉन्ड में योजना का चुनाव से कोई लेना देना नहीं था। उन्होंने आगे कहा, यह वास्तव में कॉरपोरेटर सेक्टर और BJP के बीच का जुड़ाव था जिसे सबसे ज्यादा चंदा मिला और इन वर्षों में उन्हें जो दान प्राप्त हुआ वो लगभग 5 से 6,000 करोड़ तक था। अब आपकी झोली में 5,000 से 6,000 करोड़ है जिनका उपयोग चुनाव में बिल्कुल नहीं किया जाना है। आप एक राजनीतिक दल के रूप में अपना बुनियादी ढांचा तैयार कर सकते हैं, आप आरएसएस के लिए बुनियादी ढांचे का निर्माण कर सकते हैं, आप पूरे देश में अपना संचार नेटवर्क स्थापित कर सकते हैं। कपिल सिब्बल ने बताया सरकारी घोटाला। जी हाँ, इसके साथ उन्होंने केंद्र सरकार पर हमला करते हुए कहा, ये BJP को बेनकाब भी करता है। प्रधानमंत्री कहते हैं रहते हैं कि घोटाला कहाँ है, घोटाला कहाँ है, अब कहाँ है मोदी जी, आपकी आंखों के सामने आपका घोटाला, ये सरकारी घोटाला। राज्यसभा सांसद ने आगे कहा, इससे हमें फंडिंग करने वाले और देश की राजनीति के बीच संबंध का पता चलेगा और आपको क्विड प्रो क्यो के बारे में भी पता चलेगा, क्योंकि कोई भी बिना बदले के इतनी बड़ी रकम नहीं देता। कोई 10 लाख या 15 लाख का चुनावी बॉन्ड नहीं देगा, ये करोड़ों में होगा। इसलिए अगर आपने अपनी राजनीतिक पार्टी को 5000 करोड़ रुपए से वित्त पोषित किया है तो आप कल्पना कर सकते हैं कि केवल अमीर ही ऐसा कर सकते थे और इस प्रक्रिया में उन्हें कुछ लाभ भी मिले होंगे। बढ़ते अगली खबर की ओर। चुनावी बॉन्ड पर रोक के बाद आतिशी बोली, पारदर्शिता तय करने के दिशा में सुप्रीम कोर्ट का फैसला बड़ा कदम। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट द्वारा गुरुवार यानी 15 फरवरी को चुनावी बॉन्ड स्कीम पर तत्काल प्रभाव से रोक लगाने के आदेश के बाद दिल्ली सरकार मंत्री आतिशी ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा, हम चुनावी बॉन्ड पर, पर फैसले का स्वागत करते हैं। ये चुनावी फंडिंग में पारदर्शिता सुनिश्चित करने की दिशा में एक बड़ा कदम है। बढ़ते अगली खबर की ओर। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने किया सूर्य नमस्कार। जयपुर के चौगान स्टेडियम में छात्रों की लगी पाठशाला। जी हाँ, राजस्थान के सरकारी स्कूलों में सूर्य नमस्कार को लेकर कई दिनों से बहस छिड़ी हुई थी। कल इस मामले पर शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने बड़ी घोषणा कर दी थी। उन्होंने आज सुबह साढ़े दस बजे जयपुर के चौगान स्टेडियम में छात्रों के साथ सूर्य नमस्कार किया। इस दौरान बड़ी संख्या में वहां पर लोग मौजूद रहे। करीब 800 छात्र थे, जिसमें कक्षा एक से आठ तक के छात्र थे, जिसमें कुछ मुस्लिम छात्र भी थे। पिछले कई दिनों से शिक्षा मंत्री के लगातार सूर्य नमस्कार को लेकर मुहिम छेड़ा दी गई है। कई जिलों में उन्होंने बैठक की, इसके लिए अभियान चला दिया गया है, जिसे लेकर लगातार इस पर काम किया जा रहा है। इसी तरह के दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।